मुझे तुम मिल गए हमदम साहारा हो तो ऐसा हो वेलकम फ्रेंड्स आज का हमारा यही गीत है लव इन टोक्यो फिल्म से है यह गीत जो 1966 में रिलीज हुई थी लिरिक्स लिखे है हसरत जैपुरी सहब ने म्यूजिक कंपोस की है शंकर जैकेशन जीने और गाया है लता मंगेशकर जीने तो आएए जाने किस राग पर आधारित है यह गीत कौन सी ताल बज रही है और सीखेंगे इस गीत के नोटेशन्स चलिए सीखते हैं यह गीत राग पहाड़ी पर आधारित है राग पहाड़ी थाट बिलावल का राग है जिसमें सभी स्वर शुद लगते हैं राग पहाड़ी पर आधारित फिल्मी गीतों में तीवर्म, कोमल नी और कोमल धह का प्रयोग भी सुन्दर्ता के लिए किया जाता है राग पहाड़ी का आरोहो राग भूपाली जैसा ही है लेकिन अवरोहों में म और नी इन स्वरों का प्रयोग करके हम इस राग को राग भूपाली से अलग दिखाते हैं जो ताल बज रही है इस गीत में वो है आठ मात्रा की ताल ताल कहरवा तानपुरा है ए शाप स्केल पर साम सा मुझे तुम साममधा मिल गए हम दम सानी सानी धपधा साहारा सागगपा हो तो धाधप ऐसा हो पनिधप मगमा जिधर देखूं गगगगपा पसा उधर तुम हो गगगगपा पसा नजारा सागगपा हो तो धपमप धधधप ऐसा हो धधपमगमा मुझे तुम साममधा मिल गए हम दम धनी सानी सानी धपधा इस गीत को हमें ताल की चौथी मात्रा से शुरू करना है देखे कैसे धागेना तिनक धिन धागेना मुझे तुम मिल गए हम दम धागेना तिनक धिन धागेना मुझे तुम मिल गए हम दम साहारा हो तो ऐसा हो जिधर देखू उधर तुम हो नजारा हो तो ऐसा हो मुझे तुम मिल गए हम दम किसी का रे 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 सा चांद सा चहरा सारे गर गर सा सा नी सा नजर से नी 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 चुम लेती हूं नी रे रे नी धा पाधा खुशी की रे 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 धा इलते हा ये है धगर गर सा सा नी सा नशे में नी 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 जूम लेती हूं नी रे नी धा धा पाधा सेकिन टाइम नशे में पा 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 जूम पसा धध लेती हूं धधपा पापा मामा नशे में जूम लेती हूं हुई तकदीर भी रोशन सामम धधा धनी सानी सानी धपधा सितारा सागगपपा हो तो धधधधपा ऐसा हो धधपमगमा आए तबले के साथ गा कर देखें धागे ना तिनक धिन धागे ना किसी का चांद सा चहरा नजर से जूम लेती हूं खुशी की इंतहा ये है नशे में जूम लेती हूं कोई तकदीर भी रोशन सितारा हो तो ऐसा हूं सेकिंड स्टेंजा की सेम ट्यून है और चौथी मात्रा से ही शुरू होगा मेरी आखों में आसू है मगर आसू खुशी के हैं थर्ड लाइन थोड़ी डिफरेंट है किसे छोड़े रे रे धरू किसे पालू धसा सारे रे गरे सानी सा किसे छोड़ू किसे पालू ये रिष्टे जिन्दगी के हैं ये रिष्टे जिन्दगी के हैं आगे सेम ट्यून आये तबले के साथ गाएं धागे ना तिनक धिन धागे ना मेरी आखो में आसू है मगर आसू खुशी के हैं किसे छोड़ू किसे पालू ये रिष्टे जिन्दगी के हैं ये रिष्टे जिन्दगी के हैं हमी तो नाज है तुम पर हमारा हो तो ऐसा हो थर्ड स्टैंजा की भी सेम ट्यून है आये तबले के साथ गाएं धागेना तिनक धिन धागेना उधर दिल है इधर जा है अजब मुश्किल का सामा है लब पर मुश्कुराहत है मगर सासों में तूफा है यह मैं जानू या तुम जानू इशारा हो तो ऐसा हो जब भी हम किसी एक राग का राग विस्तार करते हैं और फिर धीरे से उसी राग से मिलते जुलते किसी दूसरे राग के स्वरों को दिखाने लगते हैं तो इस प्रक्रिया को कहते हैं तिरो भाव और फिर दूसरे रागों की जलक छवी दिखाते हुए हम बड़ी खुशिलता पुर्वक वापिस उसी में राग पर आ जाते हैं हम एक्चुली गा रहे थे तो इसे कहते हैं आविर भाव यानि वापिस आ जाना जैसे आप राग बागेश्री गा रहे हैं उसका स्वर्विस्तार किया और फिर धीरे से राग भीम पलासी और राग पढदीब दिखाने लगे तो इसे कहते हैं तिरो भाव और वापिस आते रहिए मुस्कुराते रहिए अपने म्यूजिकल इंस्टुमेंट्स पर गीतों को बजाते रहिए फिर मिलेंगे एक नए गीत के साथ तब तक के लिए थैंक यू सो मच पर जॉइनिंग में नमस्ते